हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT ke bazar पर। और इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Tata Power के स्टॉक के ऊपर। दोस्तों Tata Power के स्टॉक में आज के दिन एक ब्रेकआउट देखने को मिला। ब्रेकआउट तो दोस्तों कहना थोड़ा गलत होगा, शॉर्ट कवरिंग का मूवमेंट देखने को मिला। और अब डेफिनेटली दोस्तों जिस हिसाब से स्टॉक ने क्लोजिंग दी है, ब्रेकआउट्स अब के सिलसिले जो है अब वो शुरू होते हुए देखने को मिलेंगे स्टॉक में। और तीन सौ रुपये अल्टीमेटली आने वाले एक से दो महीने के अंदर अंदर स्टॉक आपको जरूर दिखाता हुआ देखने को मिल सकता है। क्या होंगे चौबीस अगस्त के यानी, अ, कल के टारगेट, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके आएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स अपन आ गए हैं इंडाइसेस पर, आज के मार्केट्स पर। तो आप देख सकते हैं दोस्तों आज के दिन निफ्टी ने, सेंसेक्स ने और बैंक निफ्टी ने, तीनों ने एक बढ़िया क्लोजिंग दी है। बट ज़्यादातर अपने को गौर करना है निफ्टी के मिड कैप इंडेक्स में। निफ्टी का मिड कैप इंडेक्स आज सबसे नंबर वन पर रहता हुआ देखने को मिला चारों इंडेक्सेस में, चाहे वो सेंसेक्स निफ्टी हो या फिर बैंक निफ्टी हो। निफ्टी के मिड कैप इंडेक्स में तीन सौ पचपन पॉइंट्स की तेजी, one point one seven percent ऊपर आपको निफ्टी का मिड कैप इंडेक्स बढ़ता हुआ देखने को मिला है। प्रीवियसली Tata Power का शेयर टू फोर्टी के जोन से टू ट्वेंटी के जोन पर आया, तो नो डाउट फॉल स्टॉक में बड़ा आता हुआ देखने को मिला है। और I think so अब डेफिनेटली ये काफ़ी अच्छा टाइम है स्टॉक में आपको एंट्री बनाने का, क्योंकि दोस्तों आप देख सकते हैं टू फोर्टी के जोन्स पे था शेयर एंड अभी शेयर टू थर्टी के जोन्स पर है। That means अभी तक भी स्टॉक की जो रिकवरी है वो क्लियर नहीं होती हुई देखने को मिली है। और डेफिनेटली दोस्तों यहाँ से स्टॉक आपको ज़रूर मिनिमम टू मिनिमम टू फोर्टी रुपीज़ तक तो जाता हुआ देखने को मिलेगा ही मिलेगा। वहीं अगर अपन बात करें स्टॉक के दिन की रेंज की तो आप देख सकते हैं दो सौ बत्तीस का आज का हाई था, दो सौ बत्तीस रुपये दस पैसे का आज का हाई था और स्टॉक ने क्लोजिंग दी है दो सौ इकतीस रुपये पैंतालीस पैसे पर। तो क्लोजिंग काफ़ी पॉजिटिव आती हुई देखने को मिली है। स्टॉक अपने दिन के हाइस पर क्लोजिंग देने में कामयाब रहता हुआ देखने को मिला है। तो कल शुरुआत में I think so ऊपर ओपनिंग जरूर दे सकता है stock, but as a smart investor, smart trader definitely आपको स्टॉक में डिप में बाइंग करनी चाहिए। अभी आपको मैं स्ट्रैटेजी बताने वाला हूं कि किस जोन्स पे आपको स्टॉक में बाइंग करनी है, तो वीडियो में आगे बने रहे। वहीं अगर अपन बात करें स्टॉक के रिटर्न्स की तो आप देख सकते हैं सिर्फ एक हफ्ते में वन पॉइंट नाइन थ्री परसेंट के नेगेटिव रिटर्न है। अदरवाइज कंपनी ने काफी पॉजिटिव रिटर्न्स दिए हैं। लगभग आप देख सकते हैं तीन साल में तीन सौ चौबीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न है। तो जो भी आप कंपनी ले डेफिनेटली लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से जरूर ले, लेकिन अगर आप ट्रेडिंग करते हैं, अगर आप आज खरीदते कल बेचते हैं, पोजिशनल बाय करते हैं, तो आठ परसेंट तो मिनिमम आपको स्टॉप लॉस लगाना ही चाहिए कि आपकी बाइंग प्राइस से अगर आठ परसेंट नीचे आ गया then definitely you should exit from the stock and accept the mistakes. वहीं अगर अपन बात करें स्टॉक के डिलीवरी की वाइज वॉल्यूम की तो आप देख सकते हैं दो करोड़ की लगातार वॉल्यूम, दो करोड़ की लगातार वॉल्यूम आती हुई देखने को मिल रही है। और जो डिलीवरी परसेंटेज है वो वेरी कर रहा है थर्टी फाइव से थर्टी सेवन परसेंट का, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर एक बार भी डिलीवरी परसेंटेज फोर्टी परसेंट तक भी जाएगा तो then definitely stock आपको अगेन बड़ा मोमेंटम कर कर दिखा सकता है। स्टॉक के अब रेजिस्टेंस वाइज अपन आ गए, चार्ट्स पर आ गए, तो आप देख सकते हैं दोस्तों चार्ट्स पर भी आने से पहले रेजिस्टेंस पर मैं बात करता हूं तो दो सौ तीस रुपये का रेजिस्टेंस था इंट्राडे बेसिस पर, स्टॉक ने क्लियर कर लिया है। तो अब ये दोनों रेजिस्टेंस आपको ध्यान में रखने होंगे। अब कल के दिन स्टॉक आपको एक रेंज में ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा, वो रेंज होगी टू थर्टी से टू फोर्टी की। जी हाँ, ये दोनों रेंज में शेयर आपको ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा, हायर साइड पर और लोअर साइड पर।
अगर 230 का लेवल टूटता है देन गिरावट बन सकती है, एंड 240 का लेवल बनता है, 240 के ऊपर शेयर टिक जाता है, देन 250 से 260 रुपए तक का इमीडिएट टारगेट देखने को मिल सकता है। स्टॉक काफी अच्छे जोन्स पर खड़ा है और डेफिनेटली होप सो यहाँ से स्टॉक आपको जरूर तेजी करके दिखाने वाला है। सपोर्ट की अगर अपन बात करें तो 220 का नीचे में बहुत अच्छा सपोर्ट है एंड हायर साइड पर 240 का एक बहुत अच्छा रेजिस्टेंस है। वहीं अगर अपन बात करें स्टॉक में सेंटिमेंट्स की तो आप देख सकते हैं 72% लोगों का मानना है अभी भी वो बुलिश है, 19% लोग बियरिश, 19% लोग न्यूट्रल एंड 9% लोग बियरिश। तो अभी तक भी दोस्तों 100% लोग बुलिश की श्रेणी में नहीं आई है, बट डेफिनेटली जो मेजॉरिटी लोग हैं वो यही देखते हैं कि यहाँ से स्टॉक में काफ़ी अच्छी पोटेंशियल अपसाइड है। मार्केट भी लगभग 500 पॉइंट से ज़्यादा करेक्ट होते हुए देखने को मिल रहा है। डेफिनेटली अब मार्केट में ज़रूर आपको एक बढ़िया रिकवरी देखने को मिल सकती है। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं स्टॉक के इंट्राडे के चार्ट्स पर। तो फ्रेंड्स अपन स्टॉक के चार्ट्स पर आ चुके हैं। आप देख सकते हैं मैं हमेशा सिक्स मंथ्स के चार्ट से शुरुआत करता हूं ताकि उसकी लॉन्ग टर्म की सिचुएशन पर आपको मालूम पड़ जाए। तो आप देख सकते हैं ये टाइम था अप्रैल का, अप्रैल मिड का, या फिर अपन कह सकते हैं कि अप्रैल 10 या फिर 12 एग्जैक्ट डेट की अगर अपन बात करें, तब स्टॉक का प्राइस था लगभग टू हंड्रेड नाइन्टी एट रुपीज़ का। जी हाँ, टू नाइन्टी एट रुपीज़ का प्राइस था, स्टॉक एक बुल रन में था और फिर वहाँ से लगभग दोस्तों तीन महीने के अंदर स्टॉक ने इतनी बड़ी गिरावट करी, लगभग सौ रुपये का मूवमेंट आपको डाउन साइड पर स्टॉक में आता हुआ देखने को मिला। स्टॉक ने लो कितने का लगाया, वन नाइन्टी रुपीज़ का। तो ऑलमोस्ट अपन कह सकते हैं कि सौ पॉइंट्स का करेक्शन स्टॉक में आता हुआ देखने को मिला है। फिर वहाँ से वापस से स्टॉक रिकवरी कर रहा है एंड अभी अगर अपन बात करें तो जून एंड जुलाई में एक ही लेवल पर स्टॉक रेजिस्टेंस फेस करता हुआ देखने को मिल रहा है। वो रेंज है ढाई सौ रुपये का। आप देख सकते हैं एक बार भी दोस्तों जून से जुलाई के बीच में, जून जुलाई अब अगस्त भी आई थिंक खत्म होने वाला है, तो इतने तीन महीनों में स्टॉक ने एक बार भी ढाई सौ रुपये का लेवल क्लियर नहीं किया है। तो अब एक बार भी अगर स्टॉक ढाई सौ रुपये का लेवल क्लियर कर देगा देन डेफिनेटली आपको तेजी जो है वो स्टॉक में तीन सौ रुपये तक तो मिनिमम मंथ भी देखने को मिलेगी। तो लॉन्ग टर्म के निवेशक डेफिनेटली खरीदारी करके चल सकते हैं Tata Power के स्टॉक में with a stop loss of rupees one hundred and ninety. जी हाँ, एक सौ नब्बे रुपये का अच्छा वैलिड स्टॉप लॉस है, वहां से आप स्टॉक में डेफिनेटली बाइंग करके चल सकते हैं और लगभग तीन सौ रुपये तक का टारगेट डेफिनेटली आपको आने वाले छः से आठ महीने के अंदर अंदर देखने को मिल सकता है। और डेफिनेटली दोस्तों छः से आठ महीने ज़्यादा हो गए, बट उसके अंदर अंदर ही डेफिनेटली आपको तीन सौ रुपये का टारगेट देखने को मिल जाएगा, उससे ज़्यादा भी हो सकता है, इसलिए स्टॉक में आप बने रहिए। वहीं अगर आप बात करें इंट्राडे के टारगेट्स की, तो इंट्राडे के चार्ट्स अपन चार्ट्स पर अपन आ गए। तो चार्ट फॉर्मेशन में मुझे क्या समझ में आया कि स्टॉक क्या करता है, जब भी तेज़ी करता है तो उसके बाद एक डिप ज़रूर देता है, तो वो डिप कल ज़रूर आती हुई देखने को मिल सकती है। तो टू ट्वेंटी नाइन रुपीज़ के अगर आसपास शेयर आपको मिले तो कल के दिन ज़रूर आप बाय कर सकते हैं। और डेफिनेटली दोस्तों कल के दिन अगर आप इस लेवल पर बाइंग करेंगे तो आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट होता हुआ देखने को मिल सकता है। और कल का जो मेरा अल्टीमेट टारगेट है वो ज़्यादा बड़ा नहीं, टू थर्टी सिक्स रुपीज़ का है। पाँच रुपये ऊपर का कल मूवमेंट आपको Tata Power के स्टॉक में आता हुआ देखने को मिल सकता है। और डेफिनेटली हायर साइड पर टू फोर्टी एक रेजिस्टेंस जोन होगा जहां पर आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों। Thank you for watching this video.